हेलो एवरिवन, पित्तु खना गुड लाइफ में आपका स्वागत है मैं आज बना रही हूँ पनीर मंचूरिन पनीर मंचूरिन बनाने के लिए मैंने लिया है 200 गराम पनीर साथ में बारी, कटी, शिम्लामिश और गाजर है अद्रक, लसन है, नमक है और मैदा है 2 चमच, साथ में हैं ब्रेट की 3 स्लाइस तो आईए हम इसको बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम पनीर को मैश कर लेते हैं और ब्रेट को मिक्सी में पीस लेते हैं हमने पनीर मैश कर लिया है और ब्रेट को पीस लिया है अब हम इनको mix करते हैं पहले हम डालते हैं इसमें शिमला मेश और गाजर अब हम डालेंगे इसमें bread साथ में अदरक लसन नमक नमक आप अपने सौाद के नुसार डालें अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से mix कर लेंगे हमने इनको mix करके अच्छा सा डो त्यार कर लिया है देखिए हमने इसका अच्छे से डो त्यार कर लिया है अब हम इसके manchurin ball बनाएंगे मैं इनको round shape में बना रहे हूं अगर आप चाहें तो कुछ different shape में भी बना सकते हैं हमारे manchurin ball जो बनकर त्यार हो चुके हैं अब हम इनको तेल में fry करेंगे ये देखिए हमारे ball त्यार हो चुके हैं अब ये तेल में तलने के लिए त्यार हैं मैंने pan पहले मैंने मैदा लिया है मैदे का मैंने घोल त्यार कर लिया है ये दो चम्मश मैदा है जिसमें मैंने पानी डाल के इसका घोल त्यार कर लिया है इसमें हम manchurin ball को dip करके fry करेंगे तेल हमारा गरम हो रहा है हमने बहुत तेज तेल को गरम नहीं करना है मीडियम ही रखना है अब हमने मंचूरियन को मैदे की घोल में डिप करके तलना है हम ऐसे एक एक करके सारे मंचूरियन तेल में फ्राइ कर लेंगे आंच मेडियम रखनी है हमारे मंचूरियन फ्राइ हो चुके है देखिए हमारे मंचूरियन फ्राइ हो चुके है अब हम ग्रेवी त्यार कर लेते हैं ग्रेवी त्यार करने के लिए मैंने लिया है अधरक लसन प्याज, काली मिर्श, नमक, सोया सॉस, टोमेटो केचप, विनेगर और साथ में है नौर का होटन सॉर सूप होटन सॉर सूप मैंने इसलिए लिया है क्योंकि मैं कॉर्ण फ्लोर को यूज नहीं कर रहे हूँ इससे ग्रेवी और भी ज़्यादा, तोमेटो केचप और डाक सोया सॉस, तो आएए अब हम ग्रेवी बनाते हैं मैं पैन में ओईल डाल रहे हूँ, यह बड़ा चमश ओईल का है, इसके साथ हम डालेंगे अदरक और लसन यह देखिए अदरक लसन हम डाल रहे हैं इनको हमने एक मिनटी फ्राई करना है साथ में हम डालें कटा हुआ प्यास, यह बारी कटा हुआ प्यास है, आप इसमें स्प्रिंग अनियन भी डाल सकते हैं हमने इसको भी एक चे दो मिनटी फ्राई करना है, साथ में सोया सॉस और टोमेटो केचप सोया सॉस मैंने डाल दी हुई है यह टोमाटो कैचप है साथ में मैं इसमें डालूँगी नमक काली मेर्ष यह नमक है साथ में काली मेर्ष यह आप अपनी स्वाद के अनुसार ले सकते है अब हम इसमें डालेंगे नौर का होट एंस और वेजिटेबल सूप इसके साथ हम डालेंगे दो गिलास पानी यह गिलास पानी डाल दी अब दूसरा गिलास डालेंगे अब हम इसको एक उबाल आने तक तेज आश पर पकाएंगे जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तो हम इसमें मंचूरिन बॉल डाल देंगे देखे इसमें एक उबाल आ चुका है अब हम इसमें मंचूरिन बॉल डाल रहे हैं इनको हमने 10 मिनट तक ढखकर पकाना है मीडियम आज पर, धीमी आज पर और बीच बीच में चलाते रहना है हमने आज को धीमा कर दिया है और ढग दिया है अब हम इसको 10 मिनट तक पकाएंगे और 5 मिनट के बाद चेक करेंगे 5 मिनट हो चुके हैं हम एक बार इनको फिर से चेक कर लेते हैं और अच्छे से चला लेते हैं बस 5 मिनट और धक कर पकाएंगे देखिए हमारे मंचूरियन तयार हो चुके हैं आप इनको फ्राइब राइब और नूडल्स के साथ खा सकते हैं मैं इनको नूडल्स के साथ खाने वाली हूँ आपको यह रेस्पी अच्छी लगी होगी ऐसी आशा करती हूँ तेंक यू